नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का super ias पर। सो हाल ही में israel के जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं वो भारत के दौरे पर आए थे और उन्होंने india में आकर के india की जम के तारीफ करी। आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे इकोनॉमिक टाइम्स की ये वाली खबर है जो कि आज से ऑलमोस्ट कुछ दिन पहले, सात दस दिन पहले सामने आई थी, उसी को हम लोग कवर करने वाले हैं। और इन्होंने बल्कि साथ में ये भी कहा कि india और israel को FTA भी साइन करना चाहिए और FTA जो है that should be as wide as possible, यानी कि FTA का जो दायरा है वो जितना हो सके उसको उतना ज्यादा हमें वाइड करना चाहिए। ये वाला स्टेटमेंट जो है ये डायरेक्टली israel के उसी मंत्री के द्वारा दिया गया है। यहां पर भी आप देख पाएंगे इन्होंने बल्कि साथ में ये भी कहा that Israel needs to leverage the size and scope of India's huge economy and expand the talks on FTA. आप सभी जानते होंगे कि पिछले साल ही india ने यूके को सरपास किया था and India became the fifth largest economy in the world और हमारा जो जीडीपी का साइज है वो बहुत ज्यादा बढ़ चुका है। और उसी चीज के ऊपर फोकस करते हुए उन्होंने कहा कि हमें india का जो ह्यूज economy है उसके साइज और स्कोप का पूरा फायदा उठाना चाहिए। इसी के बारे में बात करेंगे, india israel के जो इकोनॉमिक रिलेशंस हैं उनको भी समझा जाएगा, कहां कहां पे और ज्यादा रिलेशनशिप बेहतर हो सकती है उसके बारे में चर्चा भी करी जाएगी। आइए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है Anirudh. यदि आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहां पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। ऑल्सो बताना चाहूंगा कि यदि आपने अभी तक हमारे कोर्स में एनरोल नहीं किया है, आप अभी भी कर सकते हैं using my coupon code Anirudh, जिसमें कि आपका जो पूरा का पूरा current affairs का कोर्स है वो आपको अवेलेबल होगा मात्र नौ सौ नौ रुपए में। इसमें एनरोल करने के लिए जो लिंक है वो दोस्तों डिस्क्रिप्शन में है। आज आखिरी दिन है जब आपको ये प्राइस मिल रहा है, इसके बाद इसका प्राइस जो है वो बढ़ जाएगा। इस कोर्स में आपको पिछले एक साल के सभी current affairs और इसके साथ संबंधित पूरा का पूरा स्टैटिक कॉन्टेंट भी अवेलेबल करवाया जाएगा, जो कि UPSC एग्जाम के हिसाब से इसको क्रिएट किया गया है। इतना ही नहीं, अगर आप लोग Testbook पास में एनरोल करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। एक साल का जो Testbook पास, दो साल का जो Testbook पास है वो दो सौ चौबीस रुपए में है और पास प्रो जो है वो दोस्तों फोर फोर्टी नाइन रुपीज में अवेलेबल है। ध्यान रखिए ये प्राइस आपको तभी मिलेंगे अगर आप लोग मेरा Coupon Code Anirudh pass use करते हैं। एनरोल करने के लिए जो लिंक है वो दोस्तों डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। ऑल राइट, तो अगर हम लोग israel और india के जो कमर्शियल रिलेशंस हैं उनकी बात करें तो आज से कुछ साल पहले, लगभग तीस साल पहले हमारे जो संबंध थे वो कुछ ज्यादा खास नहीं थे। इसमें आप देखेंगे तो नाइनटीन नाइंटी टू में india israel का जो आपसी व्यापार था वो केवल दो सौ मिलियन डॉलर्स पे ही रुका हुआ था, लेकिन धीरे-धीरे जो व्यापार है वो काफी ज्यादा बढ़ा है। अगर हम लोग बात करते हैं एटीन नाइनटीन वाले वित्तीय वर्ष की, तो जो आपसी व्यापार था वो पहुंच चुका था five point six five billion dollars पे। उसके बाद ये बढ़ते बढ़ाते अभी हम आज की डेट में बात करते हैं बीस इक्कीस की या इक्कीस बाईस की, तो ऑलमोस्ट एट, eight point two billion dollars के आसपास हमारा व्यापार पहुंच चुका है। अच्छी बात यह है कि जो ये व्यापार हम लोग करते हैं इसमें india के फेवर में है ये व्यापार, मतलब कि india का यहाँ पे ट्रेड सरप्लस है। ऑलमोस्ट डेढ़ से दो बिलियन के बीच का ट्रेड सरप्लस india का बना हुआ है। अगर हम लोग बात करें कि एक्सपोर्ट आइटम्स कौन सी कौन सी हैं जो कि india से israel जाती हैं, तो इसमें एक तो प्रेशियस स्टोन्स और मेटल्स जाते हैं, बहुत सारे केमिकल प्रोडक्ट्स हैं, उसके बाद टेक्सटाइल्स और टेक्सटाइल आर्टिकल्स भी हैं जो कि india एक्सपोर्ट करता है। अगर बात करें कि india इंपोर्ट क्या करता है, तो india भारी मात्रा में israel से डायमंड्स को प्रोक्योर करता है जो कि अगेन प्रेशियस स्टोन्स और मेटल्स वाली कैटेगरी में आ जाता है। उसके बाद chemical and mineral products, base metals and machinery भी है जो कि हम लोग israel से बेसिकली इंपोर्ट कर रहे हैं। दो मेन एरियाज जिसमें कि india और israel का जो कॉपरेशन है इकोनॉमिकली वो काफी स्ट्रांग बना है और काफी स्ट्रांग चल भी रहा है, वो है एग्रीकल्चर एंड दूसरा है डिफेंस एंड सिक्योरिटी। अगर हम लोग एग्रीकल्चर की बात करें तो आज से लगभग 15-16 साल पहले की बात है, 2006 में एक कॉम्प्रिहेंसिव वर्क प्लान साइन किया था फॉर कोऑपरेशन इन एग्रीकल्चर, और इसी वर्क प्लान के तहत israel ने बहुत अच्छी जो एक्सपर्टीज है उनकी एग्रीकल्चर में और एग्रीकल्चरल टेक्नोलॉजीज में उसको india के साथ शेयर किया है। फॉर एग्जाम्पल, फिर भले वो हॉर्टिकल्चर मैकेनाइजेशन में हो, प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन में हो, orchard canopy management, nursery management, micro irrigation, post harvest management, इन सभी का फायदा india को देखने को मिला है। पर्टिकुलरली इसका बहुत बड़ा फायदा हरियाणा और महाराष्ट्र में देखने को मिला है। इनफैक्ट यहां पर मैं जो आपको फोटो दिखा रहा हूं ये दोस्तों एक सेंटर ऑफ एक्सीलेंस है जो कि हरियाणा के जिले करनाल में आपको देखने को मिलता है। ये सेंटर ऑफ एक्सीलेंस खोला गया था फॉर वेजिटेबल्स जो कि इंडो israel एग्रीकल्चरल प्रोजेक्ट है। ये करनाल में एक जगह आती है घरौंदा, वहां पर आपको ये वाला सेंटर ऑफ एक्सीलेंस देखने को मिल जाता है। अगर हम लोग बात करते हैं डिफेंस एंड सिक्योरिटी की, तो यहां पर भी जो कहानी है वो काफी स्ट्रांग बनी हुई है। india जो है वो israel से काफी भारी मात्रा में डिफेंस टेक्नोलॉजीज को और डिफेंस इक्विपमेंट को इंपोर्ट करता आया है। I am sure आपने नाम सुना होगा बरक मिसाइल का, तो ये दोस्तों israel से ही मंगवाई जाती है। उसके बाद आपने नाम सुना होगा Falcon air warning and control system का, ये भी दोस्तों कहीं और से नहीं बल्कि israel से ही मंगवाई जाती है। और इसके अलावा जो आर्मी है उन्होंने ये भी डिसाइड किया है कि जो स्पाइक मिसाइल्स हैं वो भी israel से मंगवाई जाएंगी और जो हिरॉन ड्रोन्स हैं ये भी israel से मंगवाए जाएंगे, जिसमें काफी सारे india में ऑलरेडी आ भी चुके हैं। तो ये दो एरियाज ऐसे हैं जिसमें कि हमारा व्यापार काफी अच्छे तरीके से चल भी रहा है और इसी का नतीजा है कि india जो है वो israel का थर्ड लार्जेस्ट पार्टनर है in Asia and seventh largest है ग्लोबली। लेकिन ये सब होने के बावजूद भी ऐसा माना जाता है कि दोनों देशों में जो व्यापार है वो और भी बेटर हो सकता है। इसमें कुछ कुछ चैलेंजेस हैं। नंबर वन चैलेंज, जो हमारे ट्रेड वॉल्यूम्स हैं वो बहुत ज्यादा नहीं है। इवन दो दोनों कंट्रीज में ट्रेड काफी एरियाज में, काफी सेक्टर्स में हो रहा है, लेकिन इसका जो पोटेंशियल है वो अभी भी अचीव अच्छे से नहीं हुआ है। दूसरा बड़ा चैलेंज यहाँ पे क्या हो रहा है कि israel और चाइना की जो इकोनॉमिक रिलेशंस है वो काफी ज्यादा अच्छे चल रहे हैं।
जिसकी वजह से india ज्यादा अच्छे से israel की मार्केट को एक्सेस नहीं कर पा रहा। चाइना बेसिकली israel की मार्केट को काफी अच्छे तरीके से एक्सेस कर, एक्सेस कर पा रहा है और यहीं पे india को काफी ज्यादा नुकसान हो रहा है। इसी के चलते अब कहा जा रहा है कि india israel का जो इकोनॉमिक रिलेशनशिप है उसको एक्सपैंड किया जा सकता है। और israel के जो मिनिस्टर हैं वो रिसेंटली india आए, उन्होंने कहा कि india israel के बीच में FTA को साइन करा जाना चाहिए एंड उन्होंने कहा कि it should be as wide as possible. क्या क्या स्टेटमेंट्स इन्होंने दिए वो आपको दिखाता हूं। इन्होंने कहा कि मोदी एंड नेतन्याहू, नेतन्याहू जो israel के पीएम हैं, share an excellent relationship. Trade between India and Israel has doubled in the past two years, marking the direction they will take together. And इसीलिए इन्होंने बल्कि ये भी कहा कि जो हमारा I T, I two U two का ग्रुप है जिसमें india, israel, यूएई और यूएसए आते हैं, ये एक बहुत ही अच्छा आइडिया है और ये जो ग्रुपिंग है इसमें India has a lot to offer to Israel. और इन्होंने बल्कि साथ में ये भी कहा कि यूएई और israel में तो आपस में काफी अच्छी बॉनहोमी हमें देखने को मिल रही है, लेकिन जो यूएस और इंडियन इकोनॉमीज हैं उनका हम लोग अभी तक उतना ज्यादा फायदा नहीं उठा पाए हैं। अभी टाइम आ चुका है कि हम लोग उसका भी अच्छे तरीके से फायदा उठाएं सो that Israel की economy और india की economy के बीच में रिलेशनशिप और बेहतर हो सके। और यहीं पर इन्होंने बात करी, ही ऑल्सो सेड कि possibility of talks on a free trade agreement between India and Israel. इन्होंने कहा we are deep friends because we trust that we will always be together in the future. Between governments I will propose to our ministers to expand talks on an FTA to focus on business development, to share knowledge and experience with each other. आपको बताना चाहूंगा कि india israel के बीच में जो FTA की बातचीत है ये कोई नई बातचीत नहीं है, ये बहुत पहले शुरू हो चुकी थी। इसका जो पहला राउंड था ये दोस्तों आज से तेरह साल पहले छब्बीस मई दो हज़ार दस में शुरू हो चुका था नई दिल्ली में। उसके बाद आठ राउंड्स हुए थे, लेकिन जो आखिरी राउंड है वो दो हज़ार तेरह में हो चुका था, आज से दस साल पहले। उसके बाद से बातचीत एक बार के लिए रुक गई थी, लेकिन अब फिर से बातचीत को रिज्यूम करने की यहाँ पे आवाज सामने उठाई गई है। तो इसीलिए इन्होंने बल्कि ये भी कहा the proposed FTA should be as wide as possible to enable more and more trade as it brings the people together. Now, not just that, in fact आज से अगर आप देखेंगे तो दो महीने पहले की बात है, जो यहाँ पे आपको मालूम होगा कि अदानी के द्वारा israel में जो हाइफा पोर्ट है उसको दोस्तों एक्वायर किया गया था। उसके चलते बल्कि israel की गवर्नमेंट ने यह भी कहा है कि हम लोग ये भी उम्मीद करते हैं कि अदानी के द्वारा और इन्वेस्टमेंट्स और india की और प्राइवेट कंपनीज के द्वारा और इन्वेस्टमेंट्स israel में करी जाएं, because वो भी कहीं ना कहीं चाहते हैं कि india और israel के जो इकोनॉमिक रिलेशनशिप है वो और ज़्यादा इंप्रूव हो सकें। नाउ ये FTA साइन होगा या नहीं ये तो किसी को नहीं मालूम, लेकिन एक चीज मैं यहाँ पे ऐड ऑन करना चाहूंगा वो ये है कि india के लिए ये FTA काफी ज्यादा फायदेमंद साबित हो सकता है, because India इसमें काफी कुछ ऑफर कर सकता है। देखिए, हम लोग उनसे डिफेंस की आइटम्स मंगवाते हैं जो कि हम लोग मंगवाते ही रहेंगे, लेकिन हम लोग उनको उतना एक्सपोर्ट नहीं कर पाते because of a lack of an FTA. अगर हम लोग FTA साइन करते हैं तो हम लोग उनको काफी चीजें ऑफर कर पाएंगे, काफी ऐसी चीजें जो कि अभी तक हम उनका मार्केट एक्सेस नहीं कर पा रहे हैं। तो india को इस FTA के लिए काफी अग्रेसिवली पुश करना चाहिए एंड ऑब्वियसली जो आई टू you to का प्लेटफॉर्म है उसको भी सूटेबली यूज करना चाहिए, सो that हम लोग बेसिकली इनके साथ जो व्यापार है वो और भी बढ़ा सकें। और आई टू you to का प्लेटफॉर्म सूटेबल इसलिए बन जाता है because इसमें यूएसए और यूएई आते हैं। यूएई के साथ india ऑलरेडी आपको मालूम होगा पिछले साल हमने FTA साइन किया है जो कि बहुत अच्छे तरीके से काम कर रहा है, और यूएसए वैसे भी हमारा लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है। तो इसी प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करते हुए india israel के साथ अपने व्यापार को और ज्यादा बेहतर कर सकता है। बाकी आप लोग की क्या राय है, क्या-क्या चैलेंजेस आ सकते हैं इसमें, क्या-क्या india को करना चाहिए israel के FTA को लेकर, डेफिनेटली बताइए हमें कमेंट सेक्शन में। जाने से पहले दोस्तों एक बार फिर से बताना चाहूंगा, आप लोग मुझसे current affairs पढ़ना चाहते हैं तो इस कोर्स में आकर के एनरोल कर सकते हैं using the coupon code Anirudh, और आपको ये पड़ेगा 909 रुपीज में। Thank you so much for listening, stay tuned and stay safe.